अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम बहुत ही मज़े की boneless chicken के साथ biryani बना रहे हैं, tikka biryani. ये बहुत ही मज़े की और यूनिक रेसिपी है। आपने वीडियो को स्किप नहीं करना ताकि आपको स्टेप बाय स्टेप पता चले कि ये किस तरह बनेगी। इसकी सिंपल सी इंग्रेडिएंट्स हैं, बहुत मुश्किल नहीं है, बल्कि बहुत ही आसान सी रेसिपी है। तो रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दो अनियन लिए बारीक, मैंने इनको बारीक बारीक काट लिया है। मीडियम साइज़ के ये अनियन है। हाफ़ के जी इसमें योगर्ट जाएगा। इसमें मैंने थोड़ा सा पुदीना, थोड़ी सी, थोड़ा सा धनिया, हरा धनिया और हरी मिर्च चार से पाँच मैंने लेके उनको बारीक पीसा और इसकी चटनी मैंने योगर्ट में डाल दी और योगर्ट को थोड़ा सा फेंट लिया है। वन के जी चावल हैं, इनको आधा घंटा पहले मैंने भिगो दिया था। इसके अलावा फूड कलर जाएगा, येलो फूड कलर है, थोड़े सा, थोड़ा सा ये जाएगा, केवड़ा एसेंस है, ये भी सम ड्रॉप्स ये जाएंगे। स्पाइस हैं, स्पाइस में हमें चाहिए टू टेबल स्पून सॉल्ट है भर के, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर है, वन टीस्पून गरम मसाला पाउडर, वन टीस्पून धनिया पाउडर है, टू टेबल स्पून भर के किसी भी ब्रांड का आप टिक्का मसाला ले लें। वन के जी चिकन है, इसको मैंने boneless chicken है, इसको मैंने अच्छे से साफ़ किया और इसके पीसेस कर लिए हैं एक ही साइज़ में। थोड़ा सा जावित्री पाउडर है, हाफ़ टी स्पून से भी कम है, और वन टेबल स्पून सिरका जाएगा इसमें। जिंजर गार्लिक पेस्ट है, चार से पाँच चम्मच ये हो जाएंगे टेबल स्पून, चार से पाँच टेबल स्पून है। इसमें चार हरी मिर्च ली, वो भी मैंने साथ में ही ग्राइंड कर ली थी। सबसे पहले हम चिकन को मैरिनेट कर लेंगे। वन के जी boneless chicken गया। योगर्ट जो मैंने जिसमें धनिया, पुदीना और हरी मिर्च का पेस्ट थोड़ा सा डाल के मिक्स किया था मैंने, वो योगर्ट इसमें डाल देंगे। अच्छे से इसको हम मिक्स कर लेंगे। अगर आपके पास टाइम है तो आप इसको एक से डेढ़ घंटा भिगो के इसी तरह आप इसको मैरिनेट करके रख सकते हैं। जावित्री पाउडर गया इसमें, इसकी बहुत अच्छी खुशबू आएगी। जिंजर गार्लिक पेस्ट और इसमें हरी मिर्च का पेस्ट भी है साथ में ही, ये पेस्ट डाल दिया। इसके बाद जो हमारे स्पाइस हैं, सारे स्पाइस इसमें डाल दूंगी मैं।
ये सारे स्पाइस गए, इनको अच्छी तरह हम मिक्स कर लेंगे। मिक्स करके इसको मैं थोड़ी देर के लिए रख दूँगी। मैं आधा घंटा इसको रख रही हूँ। अगर आपके पास टाइम है तो आप एक डेढ़ घंटा इसको रख सकते हैं। फ्रिज में रख दूँगी इसको मैं। तब तक मैं चावल बॉयल कर लूँगी। चावल में मैंने पानी में नमक डाला और थोड़ा सा मैंने इसमें ज़ीरा डाल दिया। बहुत ज़्यादा, बहुत सारे मसाले नहीं डाले मैंने इसमें, सिर्फ ज़ीरा थोड़ा सा डाला और सॉल्ट डाल के चावल बॉयल कर लेंगे। अब पैन में मैं हाफ़ कप ऑयल का लूँगी। हाफ़ हाफ़ कप इसमें जाएगा ऑयल का और प्याज जो बारीक काटे थे उनको हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तब तक मैं अपने पोटाटोज़ जो हैं, मैं इसमें पोटाटोज़ भी डाल रही हूँ, उनको हम अच्छे से पील कर लेंगे। चावल जो हैं वो फुल कुक नहीं करने हमें। जब इसके दो दाना दो कनी रह जाएगी तो तब मैं इस, इनको निकाल लूँगी। प्याज मेरे ब्राउन हो चुके हैं, वो मैंने निकाल लिए। तीन पोटाटोज़ मैंने लिए थे, इनको पील किया, इनको एक ही साइज़ में काटा और अब मैं इसी ऑयल में जिसमें मैंने प्याज फ्राई किए थे इसी ऑयल में मैं इनको फ्राई कर लूँगी। थोड़ी देर फ्राई किए और ये निकाल लिए। अब जो चिकन है इसी ऑयल में हम चिकन डालेंगे और चिकन को हम कुक कर लेंगे। चिकन को तकरीबन हाफ सॉरी टेन मिनट के लिए मैंने इसको ढक के पकाया है मीडियम फ्लेम पे। दस मिनट इसको पकाने के बाद अब मीडियम मीडियम से थोड़ी सी मैं आग इसकी तेज़ करूँगी और इसका जो थोड़ा सा पानी है वो हम ड्राई कर लेंगे। जब आधा पानी रह जाएगा, जो दही का पानी निकला था वो आधा रह जाएगा, तो इसमें हम प्याज डाल देंगे। थोड़े से प्याज मैं बचा लूँगी दम पे डालने के लिए। इनको मिक्स कर लेंगे ताकि जो प्याज है वो अच्छे से गल जाए अंदर। सारा पानी फुल ड्राई नहीं करेंगे, बल्कि अच्छी सी इसकी जब ग्रेवी रह जाएगी तब हम इसको निकाल लेंगे। जो ऊपर दम के टाइम चीज़ें डालनी हैं उनमें ये पोटाटोज़ हैं फ्राई किए हुए और अनियन है, थोड़ा सा पुदीना है, बटर है थोड़ा सा, सिरका, येलो कलर, केवड़ा एसेंस, ये चीज़ें दम के टाइम ऊपर जाएंगी।
बहुत अच्छी सी ग्रेवी इसकी तैयार हो चुकी है और साइड्स पे आप देख सकते हैं कि घी भी ऊपर आना शुरू हो गया है और इसमें बहुत सारा मैं डालूँगी, मुझे बहुत पसंद है पुदीना। पुदीने का टेस्ट इसमें बहुत अच्छा लगता है। पुदीना आप डाल दें इसमें, अगर आपको ज़्यादा पसंद नहीं है आप थोड़ा सा डाल दें। पुदीना डाला, इसको मिक्स किया। थोड़ा सा मैं इसको पाँच मिनट के लिए दम पे रखा। बहुत ही अच्छी ग्रेवी हमारी जो है चिकन की, बहुत अच्छी ग्रेवी तैयार है। अब हम इनको दम पे रख लेंगे चावल को। दम पे रखने के लिए पहले जो है इसकी तह बिछाएंगे, चिकन की तह बिछाएंगे। पोटाटोज़ डाल दिए ताकि वो नीचे तह में अगर जो थोड़ा बहुत उनमें कसर है गलने की, गल जाएंगे। लेयर्स इसी तरह हम लगा लेंगे चिकन की, चावल की, इसी तरह दो तीन लेयर्स जिस तरह भी आती हैं लेयर्स लगा लेंगे हम इनकी। एंड पे मैं प्याज डाल दूंगी, ब्राउन प्याज जो रखे थे प्याज डाल दिए। थोड़ा सा पुदीना डालूंगी खुशबू के लिए। केवड़ा डाल दिया, दो से तीन ड्रॉप्स केवड़ा के डाले मैंने। थोड़ा सा येलो कलर डाल दिया, अगर आप पानी में मिक्स करके डालते हैं तो उसी तरह आप डाल दें। वन टेबल स्पून इसमें सिरका गया, टू टेबल स्पून इसमें मैंने बटर डाल दिया। सिरके के साथ आपके चावल कभी भी आपस में जुड़ेंगे नहीं। दम के टाइम आप सिरका ज़रूर डाला करें। एक कोयला मैंने गरम किया, एक कोयला गरम किया, इसको मैंने रखा, साथ में एक चम्मच ऑयल का डाल दिया इस पर, और ताकि इसकी चावलों में अच्छी सी स्मोक आ जाए। दस मिनट मैंने इसको चावलों को दम पे रखा। हमारी बहुत ही अच्छी tikka biryani तैयार है। कोयला हटा लेंगे। फ्रेंड्स, आप टेस्ट चेंज कर कर के आप बनाया करें, रेसिपी चेंज करके आप बिरयानी बनाया करें। हर दफ़ा डिब्बे की बिरयानी बनाने से एक ही तरह का टेस्ट आता है और इंशाल्लाह आपको ये बिरयानी का जो है ये रेसिपी है आपको पसंद आएगी। बहुत ही मज़े की ये tikka biryani बनती है। आप चाहें तो इसको किसी भी तरह के कबाब के साथ ट्राई कर सकते हैं या फिर आप अपनी पसंद के रायते के साथ खा सकते हैं। ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी से, आपको पसंद आएगी इंशाल्लाह। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।